असलाम आलेकुम और राहमतुल्ला वेलकम बैक ट्वर्स चैनल उमीद करता हूँ कि आप सब खेराफ्यत से होंगी तो आज एक इंपॉर्टेंट अपडेट आया है क्लस्टर युनिवस्ट्री अब जमू की तिरफ से पीजी एड्मिशन के लिए नोट्रिकेशन जो है वो रि ऐल आईकन के ट्रेस करें तो सबसे पहले में आपको बता दू कि इतने सब्रेक्ट में जो हैं पीजी होती है इस्ट्र युनिवस्ट्र्री जमू से तो देखिए सब्गतनि होती है नोचिंग सब्सक्राइवotas M.S.C., M.A. Mathematics, M.S.C. Physics, M.S.C. Zoology यह जो है Science Stream के Subjects है Social Science के अगर हम बात करें तो M.Com और M.A. History जो है Cluster से Cluster University से होता है और उसके बाद Humanities से अगर हम बात करें तो M.A. English और M.A. Linguistic and Literature Subject जो है वो Cluster University में है और Integrated B.A.D. और M.A.D. तो जो भी इन Subject में जो है Post-Graduation करना चाहता है तो उसके लिए जो है Notification Release हो चुकी है और उसके अलावा यह तो University School University School के अंडर जो है Subjects थे लेकिन जो Colleges के अंडर जो Subjects है उन में से MA English, M.A.C. Geology और Gандhinagar College से आपको M.A.C. Food Science and Technology का Subjects मिल जाएगा और M.A.M. College से M.A.C. Mathematics और M.A. Mathematics और M.A. Music यह जो है आपको M.A.M. College से आपको यहाँ पर Subjects मिलेगा और SPMR College में जो है M.C.O.M. और Government College of Education से M.A.D. जो है आप कर सकते हैं तो इतने Subjects जो है जिनमें Post-Graduation होती है Cluster University जमू की तरफ से जो आज नोटकिशन निकाली है तो जो आउनलाइन आपको Apply करना है आउनलाइन साइट पर आके जो है आप साइट पर आके जो है आपने Apply करना है तो 25 सेप्टेंबर से आप आपकी Registration होगी और जो क्लोजिंग डेट है क्लोजिंग डेट जो है वो 11 अक्तूबर तक है 11 अक्तूबर तक आप अपना form फिल कर सकती है तो जो फीस रहेगी वो 800 फीस है जनरल कैटागीरी के लिए और 700 फीस है SC और SD कैटागीरी के लिए उसके बाद लेट फीस 150 रहेगी और लास्ट डेट जो है 14 अक्तूबर 2022 और उसके बाद जो एंट्रेंस रहेगा PG के लिए यांट्रेंस होता है तो एंट्रेंस जो रहेगा 22 अक्तूबर 2022 तो बहुत ही काम टाइम है आप हम आपके साथ लेबस भी शेयर करेंगे और प्रिवेश सेर कॉशन पेपर भी आपके साथ शेयर करेंगे आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें हमारे टेलिग्राम में भी आप जाइन हो जाएं तो कुछ इंस्ट्रक्शन यहां पर बताई हुई है तो जो एड्मिशन है वह आपको जो है ग्रेजवेशन और एंट्रेंस के मार्क्स पर जो है आपको मिलेगी जैसा कि जमु इंदस्ट्री ने भी सेम प्रोसेजर जो हो फॉलो किया है यहां पर जो है 70 परसेंट जो है वह मैरिट बेस लिया जाएगा और 30 जो है वह जो क्लस्टर का सबस्टर के पर करें कॉशन पेपर की बात करें कॉशन पेपर जो होगा और उसमें जो है जो है जनेरल इंगलीश के 40 कोश्चन जनेरल नौलज्च के 40 कोश्चन रिजनिंग के 40 question or numerical ability के 30 question तो यह भी आप यहां से जो है आपको pattern भी पता चला कि किस सरी के pattern होगा total number of question कितने होंगे उसके बाद the level of question paper the level of question paper shall be a graduation of the candidate appearing for PG program and the numerical ability shall be a 10th standard the time duration for entrance test will be two and half hour तो two and half hour आपको entrance time duration रहेगी और उसके बाद जो numerical ability के अलावा जो syllabus है वो जो है graduation level का पूछा जाएगा और numerical ability आपको 10th के level तक पूछे जाएंगे उसके बाद जो है negative marking भी है 0.25 negative marking भी उन्हें रखी हुई है फिलहाल आज जो है notification number one release हो चुकी है इसके बाद जो भी अपडेट आएगा हम आपके साथ जरूर शेर करेंगे तो जिन्हों ने भी PG करनी है जो भी मैंने subject आपके सामने यहां शेर किए यहां उनके नाम पड़े तो जो जो है form फिल करें और entrance टेश की तैयारी करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले किसी अपडेट के साथ तब तक लिए खुदा आफिस